Good morning all of you. How are you all? बेटे, आज हम अपना थर्ड चैप्टर कंप्लीट करेंगे, जिसके हमने मौखिक प्रश्न कर लिए थे। उसके बाद हमने ये सही गलत ये वाले क्वेश्चंस कर लिए थे, कोष्टक वाले सही गलत खालिस्तान हमारे हो गए थे और ये सही और सत्य असत्य वाले प्रश्न हमने कर लिए थे। आज हम इसके लिखित प्रश्न करेंगे। लिखित प्रश्न का पहला प्रश्न देखिए, ताजमहल का निर्माण किसने और क्यों करवाया था? आंसर देखिए बेटे, ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज महल की याद में करवाया था। सेकंड प्रश्न देखिए, ताजमहल को किन किन खिताबों से सम्मानित किया गया? ताजमहल को यूनेस्को के आठ अजूबों में से एक अजूबा कहा गया। इसे उन्नीस में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल तथा भारत की इस्लामिक कला का रत्न आदि खिताबों से सम्मानित किया गया। थर्ड प्रश्न है आपका, मकबरे के ऊपर स्थित गुंबद का वर्णन कीजिए। बेटे, इस प्रश्न का उत्तर आपकी बुक में ही है। इस गुंबद की का विस्तार पूर्वक वर्णन यहाँ से दिया हुआ है। इस मकबरे के सबसे ऊपर संगमरमर का एक विशाल गुंबद सुशोभित है। हम यहाँ से लिखना शुरू करेंगे बेटे, जिसकी ऊंचाई लगभग 35 मीटर है और यह एक सात मीटर ऊंचे बेलनाकार आधार पर स्थित है। इस गुंबद का आकार प्याज या अमरूद के आकार की तरह लगता है। इसका शिखर एक उल्टे रखे कमल से अलंकृत है। बेटे, यहाँ से यहाँ तक हम इसका आंसर करेंगे। आप अपनी बुक में से देखकर ही इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, नीचे दिए गए शब्द संज्ञा शब्दों को सही स्थान पर लिखिए। यहाँ पे हमें ये कुछ शब्द दिए हुए हैं। इसमें हमें व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा वाले शब्द छांटकर अलग अलग लिखने हैं। बेटी, जाति व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है? किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के बारे में जिसे, जिस संज्ञा में बताया जाता है उसे क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। पूरे समूह और जाति का वर्णन, विशेष समूह या जाति का वर्णन जिस संज्ञा के अंतर्गत आता है वो जातिवाचक संज्ञा कहलाती है। भाववाचक संज्ञा में सभी तरह के भाव इसके अंतर्गत आते हैं। तो शाहजहां किसी व्यक्ति का नाम है, इसलिए व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएगा। प्रेम भाववाचक संज्ञा, पत्थर जातिवाचक संज्ञा, सुंदरता भाववाचक संज्ञा, मुमताज महल व्यक्तिवाचक संज्ञा, इमारत जातिवाचक संज्ञा, आगरा व्यक्तिवाचक संज्ञा, मिठाई खूबसूरती भाववाचक संज्ञा, शहर जातिवाचक संज्ञा, प्यार भाववाचक संज्ञा, ताजमहल व्यक्तिवाचक संज्ञा।
निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित किए गए शब्दों के लिए उनका समानार्थी शब्द लिखिए। ताजमहल श्वेत संगमरमर की बनी इमारत है। श्वेत का यहाँ समानार्थी शब्द क्या आया? सफ़ेद। ऐसे ही हमें समानार्थी शब्द अंडरलाइन वर्ड के करने हैं। लेखांकित मतलब जो अंडरलाइन वर्ड है, उसका समानार्थी शब्द हमें लिखना है। शाहजहां अपनी पत्नी मुमताज़ महल को बहुत प्यार करता था। प्यार का प्रेम, समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा? प्रेम। आज ताज का निर्माण सन 1648 के लगभग पूर्ण हुआ था। पूर्ण का पूरा मुमताज़ महल के निधन के बाद उन्हें इसी इमारत में दफनाया गया था। निधन, मृत्यु, लोग लोग आगरा जाते हैं तो ताजमहल अवश्य देखते हैं। अवश्य का क्या होगा? ज़रूर। नाउ टर्न योर पेज बेटे। प्रश्न तीन है आपका। आप नीचे दिए गए शब्दों, आप भी नीचे दिए गए शब्दों, नीचे दिए गए शब्दों से विशेषण शब्दों को पहचान कर अलग कीजिए। ये शब्द हमें दिए हुए हैं और इसमें हमें विशेषण शब्दों को अलग करके लिखना है। श्वेत संगमरमर का मकबरा, इसमें श्वेत क्या है? विशेषण शब्द। इसके अलावा सुंदर, अपार, निचला, सुंदर, बत्तीस करोड़ पैंतीस मीटर असली, ये सभी क्या हैं? आपके विशेषण शब्द हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, जैसे निधन और प्रसिद्ध में नी और प्रा उपसर्ग का प्रयोग किया गया है, वैसे ही इनमें नी और प्रा उपसर्ग का प्रयोग करना है। आप भी नीचे दिए गए शब्दों को ध्यानपूर्वक देखें और बताएँ कि निम्न में से किन शब्दों के पहले नी का प्रयोग होगा और किन के पहले प्र का। निशान में नी का होगा, फिर प्रकार, निहत्ता, प्रभाव, निधर, निडर, प्रदेश, प्रहार और निचला। ये शब्द में हमें इस तरह से नी और प्र का प्रयोग करना है। ओके बेटा, ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आपको आज का होमवर्क है, आपको ये मौखिक प्रश्न तीनों आपकी नोटबुक में करने हैं और इस पूरे चैप्टर को आपको अच्छे से लर्न करना है। किसी भी तरह की कोई भी डाउट्स या दिक्कत होने पर बेटे आप मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं। ओके बेटा, have a nice day, bye bye.